हेलो स्टूडेंट्स, तो मैं हूँ आकांक्षा और आज का हमारा जो नया लेसन है वो है जीव जगत। तो जीव जगत के बारे में पढ़ने से पहले हम लोग कुछ चीज़ें जानना आवश्यक है। जैसे कि सबसे पहले हम ये जान लें कि आखिर जीव क्या होते हैं, जीव क्या है और जीव क्या है ये जानने के लिए हम लोग पढ़ेंगे सजीव और निर्जीव। सजीवों की श्रेणी में कौन कौन सी चीज़ें आती हैं और निर्जीवों की श्रेणी में आखिर कौन कौन सी चीज़ें आती हैं। तो इनके गुणों को जानना हमें आवश्यक है। तो सजीव के क्या क्या गुण होते हैं? तो सजीव का गुण है एक तो वृद्धि करते हैं, ठीक है। सजीव क्या करते हैं? वृद्धि। निर्जीव कभी वृद्धि करते हैं? किसी ने निर्जीवों को वृद्धि करते देखा है? जैसे कि मान ये पेन है, ये क्या है? निर्जीव है, ठीक है। पेन को किसी ने वृद्धि करते देखा है? नहीं ना, किसी ने ना देखा होगा। इसके विपरीत सजीव में वृद्धि होती है। जैसे कि कोई कोशिका है, कोशिका विभाजन करके वृद्धि करती है, ठीक है। जैसे कि कोई मनुष्य है, मनुष्य सर्वप्रथम मनुष्य थोड़ी ना होता है, सर्वप्रथम क्या होता है? वो जाइगोट होता है, एक छोटा सा युग्मनज होता है, ठीक है। इसके बाद क्या वो भ्रूण बन जाता है परिवर्तनों के फलस्वरूप, और भ्रूण के बाद क्या बनता है? शिशु। और शिशु फिर धीरे धीरे अपनी कई स्टेजें बनने के बाद एक पुरुष बन जाता है, ठीक है, बड़ा होकर के पुरुष बन जाता है। तो ये किसका गुण है? ये सजीवों का ही गुण है। क्या आपने निर्जीवों में भी कभी ऐसा होते हुए देखा है? नहीं देखा होगा। मन में जरूर क्वेश्चन हो तो कमेंट जरूर करके पूछिएगा। और नेक्स्ट नेक्स्ट हमारा वो जो गुण है वो है क्या? वो है जनन, ठीक है। तो सजीव क्या करते हैं? सजीव जनन करते हैं, रिप्रोडक्शन करते हैं। निर्जीव कभी जनन करते देखा है आपने? निर्जीव कभी जनन नहीं करते, ठीक है। क्या वो अपनी संतानें बनाते हैं, अपनी संतति पैदा करते हैं? नहीं ना। इसको हम आप उदाहरण से समझा रहे हैं। जैसे कि जनन, जनन कौन करता है? तो सभी जनन, सभी जनन तो सभी सजीव करते हैं, अर्थात जनन सजीवों का लक्षण है। जनन की, जनन की क्रिया निर्जीवों में नहीं पाई जाती है, ठीक है। और जनन सजीवों में जनन कितने प्रकार का आता है? दो प्रकार का होता है, ठीक है। सजीवों में जनन कितने प्रकार से पाया जाता है? दो प्रकार का जनन पाया जाता है, एक अलैंगिक जनन, दूसरा लैंगिक जनन। लैंगिक जनन में आपने अमीबा को सुना होगा। अमीबा क्या करता है? हाँ, प्रत्येक अमीबा को जब।